Hello my YouTube family, welcome back to Cook Easy And Delicious. Friends, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ तंदूरी पनीर टिक्के की रेसिपी, जिसे देखते ही मुंह में पानी आ जाता है। बहुत ही डिलीशियस होता है ये और इसे बिल्कुल मार्केट स्टाइल बनाएंगे हम। इसके अंदर एक स्मोकी फ्लेवर देंगे और बहुत ही ईजी वे में मैं आज आपको इसे बनाना सिखाऊंगी। तो बने रहिए वीडियो में एंड तक मेरे साथ। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैं यहाँ पर थ्री टेबलस्पून बेसन को पहले रोस्ट कर रही हूँ। बहुत से लोग कच्चा बेसन इस्तेमाल कर लेते हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप बेसन को रोस्ट करें। थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन रेसिपी एकदम बिल्कुल परफेक्ट बनती है। तो मैंने यहाँ पर मीडियम फ्लेम पर गैस वो बेसन को रोस्ट करेंगे और कंटिन्यू चलाते रहेंगे। हल्का सा कलर चेंज करना है इसका, खुशबू आने लगे तो आप गैस का फ्लेम ऑफ कर दें और इसे एक बर्तन में निकाल लें। फिर मैंने यहाँ पर तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल गरम किया है। सरसों का तेल जब आप पकाकर इस्तेमाल करते हैं तो उसके अंदर से एक महक निकल जाती है, स्मेल चली जाती है और बहुत ही बढ़िया हमारा पनीर टिक्का बनकर तैयार हो जाता है। मैंने यहाँ पर फ्रेश दही लिया था, उसके पानी को निकाल लिया एक कपड़े में ताकि ये थिक हो जाए और जो इसका एक्सेस पानी था मैंने रिमूव कर दिया। अब इसके अंदर स्पाइसेस ऐड करेंगे। एक टेबलस्पून सॉल्ट ऐड किया है मैंने और एक टेबलस्पून रेड कश्मीरी लाल मिर्च, इससे ना बहुत अच्छा कलर आता है। हाफ़ टी स्पून धनिया पाउडर और उसके बाद मैंने हाफ़ टी स्पून अमचूर पाउडर ऐड किया है और एक टीस्पून मैंने यहाँ पर चाट मसाला और उसके बाद मैंने यहाँ पर half teaspoon black pepper powder और हाफ़ टी स्पून रोस्टेड ज़ीरा पाउडर। अब उसके बाद यहाँ पर ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून गरम मसाला। उसके बाद एक पिंच थोड़ा सा बिल्कुल मैंने यहाँ पर हल्दी का ऐड किया, उससे क्या होता है कलर बहुत अच्छा हो जाता है। आप चाहें तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी इसके अंदर ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर आज बिना अदरक लहसुन के पेस्ट इसे तैयार किया है। उसके बाद इसके अंदर डाल देंगे कस्तूरी मेथी, हाथों के बीच में अच्छे से रब कर लेंगे और दो बड़े चम्मच सरसों का तेल यहाँ पर ऐड कर देंगे। उसके बाद मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ टू टेबल स्पून रोस्टेड बेसन। अब इन सारी चीज़ों को हम क्या करेंगे, स्पाइसेस को, ऑयल वगैरह सब चीज़ों को बहुत अच्छे से आपने क्या करना है, मिक्स कर लेना है और एक लम्प फ्री बैटर बनाकर इसका तैयार कर लेंगे। ये देखिए, पानी नहीं ऐड करना आपने, आप चाहें तो एक चम्मच तेल और ऐड कर सकते हैं इसके अंदर और इसका बैटर बनाकर तैयार कर लें। देखिए थिक ही होना चाहिए। तो बैटर हमारा हो चुका है रेडी। अब मैं यहाँ पर आपको बताऊंगी कि मैंने 500 ग्राम सब वेजीज ली थी, जिसमें है कैप्सिकम, अनियन, टमाटो, उनको क्यूब साइजेस में कट कर लिया और 500 ग्राम मैंने Paneer लिया था, जिसको मैंने थोड़े बड़े साइजेस में कट किया है। तो हाफ़ हमारी वेजीज हैं और हाफ़ ही हमारा Paneer है। अब इन सारी चीज़ों को हम क्या करेंगे, Marinade करेंगे। तो हम इन्हें बाउल के अंदर ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये देखिए, अब हल्के हाथों से आपने, अच्छा पहले इसमें थोड़ा सा मैं नींबू का रस ऐड करूँगी।
अब हल्के हाथों से हम क्या करेंगे, इन्हें रब करते हुए क्या करेंगे, अच्छे से कोट कर देंगे। आपने हल्के हाथों से ही करना है, ज़्यादा आप तेज़ी से करेंगे तो Paneer जो है वो टूट जाएगा, क्रम्बल हो जाएंगे। तो आपने क्या करना है, लाइटली सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर देना है। तो ये मैरिनेशन की तैयारी हमारी हो चुकी है। अब इसके अंदर एक तंदूरी फ्लेवर देने के लिए मैंने यहाँ पर एक स्टील की कटोरी ली है छोटी सी। अगर नहीं है तो आप फॉइल पेपर ले लें। फॉइल पेपर के ऊपर भी आप क्या करें, एक कोयले को बहुत अच्छे से गर्म कर लिया है मैंने और अब इसके ऊपर मैं mustard oil ऐड कर रही हूँ और इसको कवर कर देंगे ताकि इसके अंदर बहुत अच्छा स्मोकी फ्लेवर आ जाए। और इसको ऐसे ही छोड़ देंगे आधे घंटे के लिए। आप चाहें तो पंद्रह मिनट के बाद भी Paneer टिक्का बना सकते हैं, लेकिन आधे घंटे बाद ये बहुत अच्छे से मैरिनेट हो जाता है। तो आधे घंटे बाद मैंने इसके अंदर से कोयल को निकाल लिया था। अब हम क्या करेंगे, अब मैंने यहाँ पर स्टील वाले स्वीकर लिए जिसके पीछे बैक पर वुडन हैंडल होता है। इसको इससे ना पनीर टिक्का बनाने में आसानी होती है और हैंडल करना भी बहुत आसान होता है। ये देखिए, अब हम क्या करेंगे, एक अनियन का पीस, एक Paneer, एक कैप्सिकम, फिर एक टमाटो, इसी तरीके से सारी चीज़ों को बारी बारी से इसके अंदर स्वीकर के अंदर लगाते जाएंगे और अपनी इस स्टिक को फिल कर लेंगे। बहुत ही आसान है पनीर टिक्का बनाना। तो जल्दी जल्दी मैं क्या करूँगी, सारी स्टिक्स को फिल कर लूँगी। ये देखिए, बीच में वेजीज़, फिर Paneer, फिर वेजीज़, फिर Paneer, इसी तरीके से हमने क्या करनी है, पूरा इसको बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए, मैं आपको पूरा दिखा रही हूँ एक स्टिक को भरते हुए। फिर उसके बाद बाकी स्टिक भी मैं इसी तरीके से भरकर तैयार कर लूँगी। ये देखिए, ये रेडी हो चुका है। इसी तरीके से मैंने जो बाकी स्टिक्स थी ना उनको भी तैयार कर लिया। देखिए, देखने में कितना अच्छा लग रहा है ना एकदम। अब इसको हम क्या करेंगे, इसको हम फ्राई पैन में नहीं बनाएंगे, ना ही ओवन में ग्रिल करेंगे। मैं आज इसको डायरेक्ट गैस के ऊपर बनाऊंगी। आपने क्या करना है, गैस का फ्लेम ऑन करना है और थोड़ी सी हाइट के ऊपर से इसको धीरे धीरे घुमाते हुए क्या करना है, अच्छे से सेकेंगे। एक से डेढ़ मिनट लगता है इसे सेकने में। अगर आप जल्दी करेंगे तो ये जल जाएगा बाहर से और अंदर से कच, अंदर से क्या हो जाएगा, कच्चा रह जाएगा, तो उसके अंदर वो टेस्ट नहीं आने का। तो आप धीरे धीरे पेशेंस के साथ इसे थोड़ा सेकें। ये देखिए, बहुत बढ़िया। इसी तरीके से हम क्या करेंगे, सारी स्टिक्स को सेक लेंगे। आप चाहें तो एक बारी में दो दो भी सेक सकते हैं इजीली। ये देखिए, इसीलिए मैं कह रही थी कि आप स्टील वाली सुई कर लें जिसके पीछे वुडन का हैंडल होता है ना, उससे मैनेज करना बहुत आसान होता है स्टिक्स को। ये देखिए, मैंने यहाँ पर दो दो स्टिक्स को भी अच्छे से सेक लिया था।
देखिए बहुत अच्छा कलर आ चुका है, इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा ब्लैक ब्लैक डॉट्स भी आ चुके हैं, जैसे कि मार्केट्स के वाले Paneer टिक्के में होती है ना, उसी तरीके से। अब हम इन्हें क्या कर लेंगे, निकाल लेंगे और सर्व कर लेंगे। तो Paneer टिक्का बनकर बिल्कुल तैयार है, बहुत ही डिलीशियस बना है और बहुत ही बढ़िया। उसके साथ मैंने हरी चटनी भी बनाई है और इधर सॉस भी है। तो हम इसे क्या करेंगे, सर्व करेंगे और इन्जॉय करेंगे। अब इसी Paneer टिक्के से हम Wrap भी बना सकते हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगी। मैंने यहाँ पर एक कप मैदा लिया है और इसमें थोड़ा थोड़ा करते हुए पानी मिलाएंगे और इसका एक क्या करेंगे, बैटर बनाकर तैयार कर लेंगे। Paneer tikka Wrap बनाना बहुत आसान है। Paneer टिक्का तो नॉर्मली हमने बनाकर तैयार कर लिया है। अब Wrap बनाने के लिए मैं आपको इजी तरीका बता रही हूँ कि आप जितना आपने मैदा लिया है ना, उतने ही पानी को थोड़ी थोड़ा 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 पानी ऐड करते हुए एक उसका लम्प फ्री बैटर बनाकर तैयार कर लें। तो मैंने आधा कप पानी इसके अंदर ऐड कर दिया है, आधा कप पानी और ऐड करेंगे। ये देखिए, और इसका एक स्मूथ सा घोल बनाकर तैयार कर लेंगे। आप चाहें तो मिक्सी के अंदर भी डाल दीजिए एक कप मैदा और एक कप पानी और उसको चला दीजिए, उसमें भी बहुत अच्छा स्मूथ बैटर बनकर तैयार हो जाता है। तो देखिए बैटर हमारा बनकर तैयार हो चुका है। ये देखिए बिल्कुल स्मूथ है ना। अब इसके अंदर हम क्या करेंगे, थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे हाफ टी स्पून के करीब, और एक टेबल स्पून इसके अंदर ऑयल ऐड करेंगे। अब इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए ये हमारा जो है बैटर बनकर तैयार हो चुका है Wrap का। अब इसे हम कवर करके रख देंगे। Wrap बनाने के लिए ना मैंने यहाँ पर आटा गूंदा है, ना ही मैंने कोई डो लगाया है, सिर्फ सिंपली मैं आपको दिखा रही हूँ बहुत ही ईजी वे में Wrap बनाना। तो पाँच मिनट हो चुके हैं। ये देखिए बैटर एकदम सेट हो चुका है। मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिखा दी हूँ। देखिए कितना स्मूथ एकदम बैटर है हमारा। अब हम एक पैन लेंगे या कोई तवा नॉन स्टिक लीजिएगा, उसके ऊपर हम क्या करेंगे, एक कच्ची भरकर गैस का फ्लेम मैंने बस सिर्फ अभी ऑन किया है। ये देखिए मीडियम टू लो रखना है। ये देखिए, और उसको अच्छे से फैला लेंगे, जैसे डोसा बनाते हैं ना इसी तरीके से। जितना बड़ा आपको Wrap चाहिए आप उतना बड़ा फैला लीजिए। ये देखिए बहुत ही बढ़िया, और ये मिनटों में सिक कर तैयार हो जाता है। ये देखिए मैंने गैस का फ्लेम जो है मीडियम कर दिया। ऊपर से देखिए बिल्कुल ही एकदम ड्राई हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको पलटेंगे। ये देखिए, ये इसके ऊपर देखिए कितने प्यारे डॉट्स आ चुके हैं। तो एक तरफ से ये कम्प्लीटली सिक चुका है और दूसरी तरफ से भी मैंने इसे सेक लिया है। अब इसको Wrap को उतार लेंगे हम। ये देखिए अब इसके ऊपर हम लगाएंगे मेयोनीज़, तंदूरी मेयोनीज़ लगा रही मैं यहाँ पर, और उसके बाद वाइट वाली मेयोनीज़। अब इन दोनों को स्प्रेड कर लेंगे।
ये देखिए, स्प्रेड करने के बाद मैं यहाँ पर कुछ वेजीज ऐड करूँगी। जैसे कि मैंने कैबेज को चॉप करके रखा था, तो मैं कैबेज ऐड करूँगी यहाँ पर। Wrap बनाना आसान है, नॉर्मली घर पर आप बना सकते हैं। जब भी आप पनीर टिक्का बनाएं तो पनीर टिक्का Wrap भी बना सकते हैं। उसके बाद थोड़ा सा चाट मसाला ऐड करेंगे और जो हमने स्टिक ली थी ना, उसको नाइफ़ के पीछे वाले पार्ट से ईज़िली निकालेंगे। देखिए इस तरीके से, जहाँ से धार नहीं होती है ना, वहाँ से आप निकालेंगे, आसानी से निकल जाता है। ये देखिए, अब इसके अंदर हम डालेंगे अपनी मेन ग्रीन चटनी और थोड़ा सा नींबू का रस इसके ऊपर निचोड़ेंगे और इसको कर देंगे हम Wrap. तो ये Paneer Wrap बनकर तैयार हो गया। तो दोनों ही वीडियो बहुत ही अमेजिंग और डिलीशियस थी। I hope आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और प्रेस करें बेल आइकन को। Thanks for watching this video और अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करें।